सर, हमें ये कैसे पता चले कि हम क्यों आए हैं? हमें ये कैसे पता चले कि हम गुलाब हैं या कमल का फूल? आपकी सभी बातें सही है, जीवन के लिए ज़रूरी भी है, लेकिन flash के लिए क्या करना होगा? हम कैसे अपना potential पता करें? हमें कैसे अपना मकसद मिलेगा?
आपने मेरे कई लेक्चर सुन रखे हैं, ये आपके सवाल से स्पष्ट है। अब एक चीज़ समझ लें कि आपका कहना एकदम सही है कि हमें कैसे पता चले कि हम कमल है या गुलाब है। यानी आप ये तो जानते हैं कि भगवान ने आपको कोई ना कोई खूबसूरत फूल बनाने ही भेजा है। अब ये पता कैसे चले कि हम कौन से फूल हैं, उसकी चिंता आप मत करें, वो चिंता आपका विषय नहीं है। आप कौन से फूल बनेंगे ये आपके जन्मों की पूंजी है, वो आपके भीतर छिपी है, मन की गहराइयों में छिपा हुआ है कि आप में कौन से क्षेत्र की प्रतिभा है, आप कौन से क्षेत्र के फूल हैं। लेकिन होता क्या है, यहाँ पर कोई मनुष्य अपने भीतर नहीं झांकता, अपने भीतर से प्रेरणा नहीं लेता और बाहरी प्रभावों से आकर्षित होकर तरह तरह के फूल बनने की सोचता है और अंत में इंग्लिश का फूल बन जाता है। बस इतनी सी बात है। आपको हिंदी का फूल बनना है, अंग्रेजी के फूल से सावधान, आपका सब ठीक हो जाएगा। आपका मकसद जन्मों का है, वो आपके मन की गहराइयों में छिपा है। आपके भीतर एक महान प्रतिभा छिपी हुई है, सिर्फ बाहरी आकर्षण हटा दो, वो प्रकट हो जाएगी। बचपन में ये बड़ा आसान होता, लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते, बाहरी आकर्षण से आकर्षित होते और अपनी राह भटक जाते। हम जो फूल बनने आए हैं वो फूल बनने की जगह कोई दूसरा फूल बनने का प्रयास करते हैं और अंत में एफ डबल ओ एल फूल हो जाते हैं। मैं आपको समझाता हूं, एडिसन अनपढ़ थे, सिर्फ दूसरी क्लास तक पढ़े थे, तो फिर वैज्ञानिक कैसे हो गए? क्योंकि वैज्ञानिक प्रतिभा वे पिछले जन्मों की लेकर आए थे, बचपन से ही प्रयोग में लग गए, महान वैज्ञानिक हो गए। बस ऐसा ही आपका है, लेकिन बचपन चूक गए, आगे बढ़ गए, और अब कोई और फूल बनने का प्रयास कर रहे हैं, वो प्रयास बंद कर लें। चुपचाप जिस काम में आपका मन लगता है, जिस कार्य को करते वक्त आपको समय का पता नहीं चलता है, वो कार्य करते चले जाएं। एक दिन आपके भीतर की प्रतिभा बाहर आ जाएगी और आपको महान व्यक्ति बना देगी। अतः मेरा सबसे निवेदन है, इस बात को समझें कि मनुष्य की प्रतिभा उसके मन की गहराइयों में छिपी होती है, वो जन्मों की होती है। एक जन्म में कोई किसी कार्य में माहिर नहीं होता, वो कार्य वो जन्मों से करता आ रहा होता है, लेकिन वो कार्य मन की गहराइयों में छिपा है, वो पूंजी उसके मन की गहराइयों में छिपी है। अतः यदि आप जीवन में वाकई अपना मकसद पाना चाहते, अपनी प्रतिभा निखारना चाहते, तो बाहर के तमाम आकर्षणों से बचें, लोभ से बचें, फायदे से बचें। आप कार्य इसलिए करते हैं कि आपको फायदा नजर आता है, आप कार्य इसलिए करें जिसमें मजा आता है, बस आप अपना मकसद पा लेंगे, ये मैं वादा करता हूं। Thank you very much.
Hey, I am the mind, most notorious and complicated, but at the same time, much more powerful than the brain. Trust me, once I'm set, all set. Then, no failures, no frustrations. To unleash my magic, grab your copy of I Am the Mind by Deep Trivedi.
Available in English, Hindi, Marathi and Gujarati at atmanestore.com. Also at all leading bookstores and e-commerce sites.
साथ ही जीवन से संबंधित विभिन्न विषयों पर उनके द्वारा दिए गए लेक्चर्स व वर्कशॉप्स एपिक चैनल पर देखें हर रविवार सुबह 10 बजे तथा हर शनिवार रात 11 बजे।